Hello दोस्तों, Taste Bihar ka चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग पालक और चना दाल की सब्ज़ी बनाएंगे। आप लोग देख सकते हैं ये कितना अच्छा बना है और इसको आप लंच और डिनर कभी भी बना सकते हैं और इजीली बन भी जाता है। तो चलिए दोस्तों बनाते हैं और अच्छा लगेगा तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। तो सबसे पहले हम लोग दोस्तों चना दाल लेंगे, इसको आधा घंटा के लिए भिगो देंगे। आधा घंटा बाद हम लोग इसको सबसे पहले कुक करेंगे। तो उसके लिए मैंने कुकर में इसको कुक किया है जिससे ये इजीली कुक हो जाता है। तो उसी के साथ उसमें दालचीनी, थोड़ा सा लौंग, थोड़ा सा तेज़पत्ता और इलायची लिया है मैंने, उसमें डाल दिया है। और थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा नमक डाल के इसको कुक करना है। आ, दो से तीन सीटी आने तक ये कुक हो जाता है। तो जब तक दाल कुक हो रहा है तब तक हम लोग इधर पालक कट कर लेते हैं। तो उसके लिए पालक को सबसे पहले अच्छे से वॉश कर लेंगे। वॉश करने के बाद इसको छोटे छोटे पीसेस में इसे कट कर लेना है। पालक डालने से दोस्तों दाल पौष्टिक भी हो गया और खाने में भी टेस्टी लगता है और बच्चे भी बड़े चाव से खा लेते हैं। तो देखिए दोस्तों पालक कट हो गया है और इधर दाल भी देखिए कुक हो गया है। इसको, इसका ढक्कन खोल के हम लोग चेक कर लेते हैं। देखिए ये कितना अच्छा कुक हो गया है। आप इसको एक ऐसे चेक भी कर सकते हैं। तो अब दाल को साइड में रख देंगे और लो टू मीडियम फ्लेम पे कोई कढ़ाई चढ़ाएंगे और उसमें तेल डालना है। आ, तब तेल गर्म होने के बाद उसमें लहसुन, अदरक और हरी मिर्च उसमें ग्रेट करके डाल देंगे। उसी के साथ दोस्तों मैंने दो प्याज को चॉप्ड करके इसमें डाला है और इसको कवर करके दो मिनट के लिए कुक करना है। दो मिनट बाद देखिए दोस्तों प्याज हल्का सा ट्रांसपेरेंट हो गया है। तो इसमें अब हम लोग कट किया हुआ टमाटर डाल देंगे। एक टमाटर मैंने लिया है और टमाटर डालने के बाद उसी इसमें हम लोग इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे, जो टमाटर अच्छे से कुक हो जाएगा। और थोड़ा सा सूखा मसाला, सूखा मसाला में मैंने धनिया पाउडर, सब्जी मसाला और लाल मिर्च पाउडर, काली मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर और थोड़ा सा चाट मसाला सबको इसमें डाल के मसाला से तेल सेपरेट होने के बाद उसमें कट किया हुआ पालक डाल देंगे और इसको भी थोड़ी देर कवर करके कुक करना है। दो मिनट बाद देखिए दोस्तों पालक को भी अच्छे से इसमें मिक्स कर देंगे। तो पालक तो कुक होने में टाइम लगता नहीं है दोस्तों। पालक देखिए कुक हो गया है। तो अब हम लोग इसमें बॉयल किया हुआ दाल, चना दाल जो साइड में रखा हम लोगों ने, उसको इसमें डाल देंगे। और अगर ठीक लगे तो इसमें थोड़ा सा और पानी इसमें मिला देंगे।
और अब दोस्तों इसको दो मिनट के लिए कुक करना है, इसमें थोड़ा सा बॉयल आने तक। और दो मिनट बाद दोस्तों इसमें हम लोग थोड़ा सा गरम मसाला डाल देंगे। और गरम मसाला डालने के बाद देखिए पालक और चना दाल की सब्ज़ी बनके रेडी है। अब हम लोग इसमें थोड़ा सा तड़का लगा लेते हैं। तो तड़का लगाने के लिए कोई पैन ले लीजिए और उसमें हम लोग घी डालेंगे थोड़ा सा। घी के बदले आप तेल भी डाल सकते हैं, घी से थोड़ा सा टेस्ट अच्छा आएगा। तो घी में थोड़ा सा जीरा, हींग और लाल मिर्च डाल के मसाला क्रैकल होने तक इसको कुक करना है। उसके बाद हम लोग इसको दाल में तड़का लगा देंगे। तो,
तो हेल्दी सब्ज़ी बन के रेडी है दोस्तों। इसको आप चावल, रोटी, पूड़ी किसी के भी साथ खाइए और अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलिएगा। Thank you.